लोकसभा में प्रवेश परीक्षाओं में गड़बड़ी रोकने के लिए लोक परीक्षा कदाचार रोकथाम विधेयक 2024 पारित हो गया है। इसका मुख्य उद्देश्य परीक्षाओं में अनुचित तरीकों से इस्तेमाल पर रोक लगाना है। इस विधेयक को कार्मिक राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने सदन में पेश किया था। लोक परीक्षा का अर्थ संघ लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग, रेलवे भर्ती बोर्ड, राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी तथा केंद्र सरकारों के विभागों की ओर से आयोजित होने वाली परीक्षाओं से है। विधेयक पर चर्चा का जवाब देते हुए कार्मिक राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि ये विधेयक उन लोगों के लिए है जो परीक्षा की प्रक्रिया में बाधा डालते हैं या व्यवस्था को धोखा देने की कोशिश करते हैं।
गलती से भी ये धारणा ना जाए कि ये विधेयक किसी को अनावश्यक परेशान करने के लिए लाया गया है। विद्यार्थी उम्मीदवार को तो कदापि नहीं, कतई नहीं, लेकिन किसी अधिकारी को भी नहीं यदि वो गुड फेथ में काम कर रहा है। कि हम अपने बच्चों के भविष्य के लिए उनके भविष्य को किसी से हाथों में उसको छेड़छाड़ ना होने दे, उनको उस तनाव की परिस्थिति में ना पड़ने दे जो इन आत्महत्याओं में परिवर्तित होते हैं। और मैं अपील करता हूँ माता पिता से भी, बच्चों से भी कि वो इस बदलते हुए नए युग में मोदी जी के विकसित भारत के निर्माण में अपनी भूमिका, अपना योगदान निभाने के लिए अपने आप को समर्थ बनाएँ।
कांग्रेस के सांसद कोडिकुन्निल सुरेश ने विधेयक का समर्थन करते हुए कहा कि युवाओं को लोक परीक्षा में न्याय की जरूरत है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की सुप्रिया सुले ने परीक्षाएँ निजी एजेंसियों से करवाने को लेकर सवाल उठाए। भाजपा के राजीव प्रताप रूढ़ी ने विधायक विधेयक को क्रांतिकारी बताते हुए कहा कि ईमानदार अभ्यर्थियों को न्याय मिलेगा। कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी, डीएमके के डीएम काथिर आनंद, वाईएसआर कांग्रेस की चिंता अनुराधा तथा अन्य कई सदस्यों ने चर्चा में भाग लिया।